Bhaiyo, aaj hum baat karenge Yamaha RD350 की, जो है ek purani yaadon ka teer. जैसे hi power on hoti है, RD350 ek aise mehsoos hoti है जैसे कि कई bhagte kutte bandhan se azad हो गए हो। Kya hum sab log nahin chahte ki hum samay ki dor ko peeche karke purani yaadon ko dohra sake? Waise humein ek tareeka mil gaya hai samay ki dor ko peeche karne ka, aur aapne tasveeron se shayad pehle hi samajh liya hoga ki hum kis bare mein baat kar rahe hain. Agar aapne nahin samjha toh yeh hai Rajdoot RD350. Jab main is stocky bike par baithta hoon toh mujhe 20 saal purani biking ki yaadon mein pahuncha diya jaata hai. Escorts Group ne 1983 se lekar 1990 tak ye bahut hi vishesh prakar ka sheheri commuter hathiyaar Bharat mein chhoda. Bike ने एक saat-port do-stroke parallel-twin engine का उपयोग किया था जो reed valves और एक छह स्पीड gearbox का इस्तेमाल करता था। ये पूरी तरह से अनजान था और उस समय बिल्कुल खतरनाक प्रतीत होता था। Bharat में इसकी दौरान RD को दो वर्जन में बेचा गया था, हाई टॉर्क HT और लो टॉर्क LT। HT 1983 से 1985 तक बना था और दोनों साइलेंसर्स को एक फ्लैट एंड व्यवस्था मिली थी और एग्जॉस्ट नोट को एक तेजी से खिलाड़ियों जैसा स्पोर्टी ग्रंट्स मिला। LT को 1985 से लेकर 1989 तक उत्पादित किया गया और ये अच्छी फ्यूल इकोनॉमी के उद्देश्य में 27 ब्रेक हॉर्स पावर का समर्थन प्रदान करता था। RD के रेसिंग जीन्स हमेशा यूज Performance रेसिंग जंकीज के लिए पहला चयन बनते रहे हैं और कई घटनाओं में सोने की मेडलियां लाने के लिए स्पॉटलाइट चुरा लिया। आप यहाँ देख रहे बाइक पार विशेष पुनर्स्थापना की गई है और विशेष रूप से स्प्लेंडिड स्टॉक लुक को बचाने के लिए कई प्रयास किए गए हैं। ये सात inch twin leading shoe front drum brake को भी संभाल लेती है, जो राइडर के लिए विश्वसनीय सीमाओं में अपने आप को रोकने की योग्यता में असमर्थ था। आज भी कई बाइक प्रेमी मानते हैं कि हवा से ठंडा हवा के साथ RD350 Bharat की सारी do stroke motorcycle में सबसे अच्छा है। सैडल पार एक बार आप जल्दी से बाइक के असली साइज को महसूस करेंगे और ये छोटी छोटी बातें हैं जो Performance राइडिंग अनुभव में गहराई जोड़ती है। और ऊपर से 143 किलोग्राम्स प्लस फ्यूल और तेल के बोझ के साथ ये एक बाइक है जो ज़मीन पर लगती है और आपको इधर उधर नहीं फेंकती अगर सही टायर लगे हुए हैं। वाइड एंड हैंडल बार्स आपके हाथ को बिना कोशिश किए ढूंढ लेते हैं और पीछे की तरफ झुका वेल राइड ने ISC कुछ अच्छे फ्लिकेबिलिटी प्रदान की है, आज के फ्रंट बायस्ड मशीन्स के जैसा बिल्कुल नहीं। RD अपने लाइन को अविश्वसनीय रूप से बनाए रखता है, चाहे कई मोड़ों के माध्यम से गुजर जाए, आप में सोए हुए रोस्सी को जगता है।
छह स्पीड गियरबॉक्स एक डाउन पाँच अप शिफ्ट पैटर्न के साथ बहुत अच्छे तरीके से गियर किया गया था और ये बाइक हाईवे ब्लास्ट्स को हैंडल करने में उतना ही अच्छा था जितना कि अर्बन ट्रैफिक में क्राउलिंग स्पीड्स को। कोई शक नहीं है कि आरडी पर छोटे स्पिन को चलना बस आपको कूदने के लिए चाहिए। चलने के बाद आपको 347 क्यूबिक सेंटीमीटर्स के मोटर का उत्तर डीन में एक सेकंड की देर महसूस होगी, लेकिन जैसे हाई power on होती है, ये एक ऐसा लगता है जैसे एक पैक भागते हुए कुत्ते आज़ाद हो गए हो। तरीका जिससे ये twin cylinder two stroke beast अपने 8500 आरपीएम रेड लाइन तक कैसे होंकता है, ये बेहद हैरत अंगेज़ है। जब आरडी मेनियक पावर बैंड को हिट करता है और आप महसूस करते हैं कि सब तीस घोड़े आपको खींच रहे हैं, आपका दिल सच में एक पाल के लिए रुक जाता है, फिर आपके दिमाग को कहता है कि ये चलता रहे। पुल इतनी तेज है कि आप महसूस कर सकते हैं कि आपके टेंडन्स आपके कोहिनूर को साथ रखने की कोशिश कर रहे हैं। गलती मत करना, एक स्टॉक फॉर्म में आरडी खतरनाक तौर पर तेज हो सकता है। ये 60 किलोमीटर्स पर आवर में 3.55 सेकंड्स में पहुंचता है और सिर्फ 8.12 सेकंड्स में 100 किलोमीटर्स पर आवर तक कूदता है। फिर एक स्टॉक स्पीडोमीटर पार 150 किलोमीटर्स पर आवर तक पहुंचता है, जो कि समय पर हर दो स्ट्रोक मोटरसाइकिल को रोड पार मजाक बना देता था। अगर इस मोटरसाइकिल के पास घरेलू ग्लैंड्स होते तो ये शायद Performance से पसीना छोड़ता। जितना अद्भुत ये बाइक था, उसके कई Samasyaayein भी थी। बेसिक मेंटेनेंस नॉलेज की कमी ने कई मैकेनिक्स को इस आरडी को अपने गैराजेस में लेन पार सोचने पर मजबूर कर दिया। और बुरा क्या था कि ये निश्चित रूप से मोटरसाइकिल को सड़क पर चलने से अधिक समय के लिए वर्कशॉप में बिताने की बदनाम रेप्यूटेशन प्रदान की। फिर वही सिंगल डिजिट माइलेज फिगर्स जो बाइक अपने मालिकों को प्रदान करती थी। आरडी को मूल रूप से एक फ्रंट डिस्क ब्रेक के साथ डिजाइन किया गया था यूएस में, लेकिन दोनों इंडियन वेरिएंट्स सिर्फ 178 mm फ्रंट ड्रम ब्रेक ऑप्शन के साथ आए द कॉस्ट बचाने के लिए। ये फिर इस RD350 के सबसे चिंताजनक समस्या का सबसे बड़ा कारण था, अगर तेजी से यात्रा कर रहे थे तो समय पर रोकने की असमर्थता। कुछ साल पहले आरडी डाईहार्ड्स ने अपने मशीन्स को कैसे पुनर्स्थापित करना है और इंटरनेट के माध्यम से ज्ञान को फैलाना भी सीख लिया। सदस्यों को अपने अपने मसलाओं से बाहर निकलने में मदद करते हैं। जब बाइक के प्राकृतिक दोषों को समझा गया समझा गया कि इस बाइक को अधिक प्रभावी इग्निशन की जरूरत है क्योंकि पॉइंट्स सिस्टम नियमित ध्यान की आवश्यकता थी। अगर ध्यान से ना दिया गया तो ये गर्मी को भड़कती और इंजन को पावर से छीन लेती है और वेयर को बढ़ा देती है, फिर इंजन को सीज कर लेती है।
एक आफ्टर मार्केट सीडीआई इस समस्या को खत्म कर देता है और ये बाइक जो आप यहाँ देख रहे हैं डिजिटल एक के साथ रेट्रोफिट की गई है। ये ऑप्टिमम कॉम्बशन समय पर काम करने के लिए डिज़ाइन किया गया है और इस तरह से अधिक पावर बनाता है, गर्मी को कम करता है और फ्यूल को अधिक प्रभावी तरीके से जलाता है, जो अप्रत्यक्ष रूप से बेहतर फ्यूल एफिशिएंसी फिगर्स का परिणाम है। सीडीआई सिर्फ उनके लिए शुरुआत थी जो आरडी से और भी अधिक चाहते थे। असली आरडी के स्पेयर पार्ट्स भारत में एक मर रहे हैं और कोई भी जो किसी भी सचमुच कीमत का कुछ भी उपयोग करता है शायद उससे उसके लिए एक धन मंगेगा। नकली स्पेयर पार्ट्स भी इतने ही महंगे होते हैं, लेकिन विश्वसनीय नहीं होते, इसलिए कई आरडी मालिकों ने अपने स्पेयर पार्ट्स को यूएस से इंपोर्ट करने का प्रारंभ किया है। कुछ वेबसाइट्स उन्हें सीधा आपके दरवाजे पर पहुंचती है। कितनी भी महंगी दाम हो, ये आपके चेहरे पर बड़े मुस्कुराहट के लिए छोटी सी कीमत है। बाद में घर पर वापस अपने आरडी पर आने के बाद। RD350 एक समय के आगे बाइक था और आज भी उसके पसंदीदा शक्ति प्रेमियों का एक प्यारा पीछा है, वोट्स और सब कुछ के साथ। और Bhaiyo aur beheno, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।